Hello nursing students, today I am taking the thirteenth lecture of cognitive processes unit 3 of psychology. तो हम लोगों ने पिछले क्लास में पढ़ा था फॉरगेटिंग के बारे में कि फॉरगेटिंग क्या होता है, ऐसे कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो फॉरगेटिंग को इन्फ्लुएंस करते हैं, या फिर हम चीजों को किस तरीके से भूल जाते हैं, और उसके रिलेटेड जो है हम लोग तीन तरह के थ्योरीज भी देखे थे। तो आज का जो टॉपिक है, जिस चीज के बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, उस टॉपिक का नाम है Thinking. Thinking मीन्स सोचना। अगर हम लोग Thinking का बात करें तो ये जो पृथ्वी है, यहां पे सबसे ज्यादा Thinking अगर कोई प्राणी करता है तो वो है इंसान, और यही इंसान को जो है सभी जानवरों से अलग बनाता है। ठीक है, Thinking ही जो है इंसानों को सबसे अलग करता है, क्योंकि वो थिंक करता है और थिंक करके जो है प्रॉब्लम को सोल्व करता है, नई नई चीजों को बना पाता है, डेवलपमेंट कर पाता है। ठीक है, तो हम लोग जो है सबसे पहले चलते हैं और इसका इंट्रोडक्शन देखते हैं कि किस तरीके से Thinking को जो है इंट्रोड्यूस किया गया है हमारे बुक्स में या फिर इस लेक्चर्स में। तो यहां पे जो सबसे फर्स्ट लाइन आता है वो कह रहा है कि thinking is a complex mental activity. Thinking जो है एक कॉम्प्लेक्स मेंटल एक्टिविटी है। जो हमारे जितने भी मेंटल एक्टिविटीज होते हैं उन सभी में से सबसे कॉम्प्लेक्स कोई चीज है वो है Thinking. चीजों को सोचना, सोच के कुछ चीज क्रिएट करना, ड्रीमिंग करना, इमेजिनेशन करना, अलग-अलग चीजें करना, ये सारे जो है Thinking का ही तो प्रोसेस है, है ना। फिर नेक्स्ट कर रहा है कि humans are rational being and our rationality consist in our ability to think and reason. Means यहां पे क्या कह रहा है कि ह्यूमंस जो होते हैं वो एक रेशनल बीइंग्स हैं। रेशनल का मतलब होता है तर्क संगत, किसी चीज के बारे में तर्क वितर्क करना। ठीक है, इंसान का आदत होता है अगर वो कोई भी चीज करेगा तो पहले जानेगा ये चीज हम क्यों कर रहे हैं, कैसे करेंगे, आखिर करें तो क्यों करें, इन सारे चीज का जो है तर्क निकालना होता है। और ये तर्क का जो शक्ति होता है, ये रेशनलिटी जो होता है, वो हमारे किस चीज से आते हैं, वो हमारे थिंक करने के एबिलिटी से आते हैं। ओके, अगर हम लोग सोचना ही बंद कर दें तो क्या तुम तर्क कर पाओगे किसी चीज से? नहीं कर पाओगे। तो हमारा जो रेशनलिटी का एबिलिटी होता है वो भी हमारे Thinking से ही आता है। ओके, वो थर्ड लाइन कह रहा है कि thinking is involved in all conscious and mental activity. जो हमारे थिंकिंग्स हैं वो हमारे सारे कॉन्शियस मेंटल एक्टिविटी में जो इन्वॉल्व होते हैं। ओके, सारे कॉन्शियस मेंटल एक्टिविटी में, whether it is acquiring new knowledge, चाहे हम लोग जो है किसी न्यू नॉलेज के जो है एक्वायर कर रहे हैं, उसको ग्रहण कर रहे हैं, या फिर जो किसी चीज को रिमेंबर कर रहे हैं, किसी चीज के बारे में प्लानिंग कर रहे हैं, या फिर डे ड्रीमिंग कर रहे हैं, बैठ के कुछ ना कुछ सोच रहे हैं, इन सारे चीजों में हमें Thinking का जरूरत पड़ता है।
समझ रहे हो? हर एक चीज को प्लानिंग करने में, हर एक नॉलेज को एक्वायर करने में, किसी चीज को रिमेंबर करने में, किसी चीज में अटेंशन देने में, हर चीज में, हर चीज में जो है Thinking जरूरी होता है। नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और हम लोग देखते हैं डेफिनेशन के बारे में, क्योंकि जो डेफिनेशन है वो एग्जैक्ट लिखना है तुमको एग्जाम में। ओके, फिर यहाँ पे कह रहा है फर्स्ट डेफिनेशन क्या है? फर्स्ट डेफिनेशन कि thinking is behaviour which is often implicit and hidden and in which symbol, images, ideas, concept are ordinarily employed. Means जो Thinking है वो एक बिहेवियर है जो इंप्लिसिट होता है, मींस आंतरिक होता है। हम लोग अंदर में ही सोच रहे होते हैं, हम क्या सोच रहे हैं वो कोई नहीं जानता, ठीक है। एंड हिडन, ये छुपा हुआ होता है, क्या कोई जान सकता है क्या कि हम क्या सोच रहे हैं, है ना। अब अंतर्यामी का बात तो कर नहीं रहे, हम लोग नॉर्मल ह्यूमन बींग्स का बात कर रहे हैं। ओके, तो कोई नहीं जानता कि हमारे अंदर क्या चल रहा है, हम क्या सोच रहे हैं। And in which symbols, images, ideas and concept are ordinarily implied. और इसमें क्या होता है कि तरह तरह के इमेजेस, आइडियाज और कॉन्सेप्ट जो होते हैं इसमें इंप्लॉयड होते हैं। हमारे जो थिंकिंग्स होते हैं इसमें यही सारी चीज तो होते हैं, तरह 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 के इमेज, तरह तरह के आइडियाज और तरह तरह के कॉन्सेप्ट हम लोग बनाते हैं, मिटाते हैं, ठीक है। हम लोग यही सब करते रहते हैं अपने थिंकिंग्स में। सेकेंड डेफिनेशन जो यहाँ पे आ रहा है वो सेकेंड डेफिनेशन इस तरीके से है कि thinking is a problem solving processes in which we use ideas और symbol in place of overt activity. जो Thinking है वो प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोसेस है। प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोसेस का मतलब क्या होता है, अगर तुम्हारे सामने कोई प्रॉब्लम्स आते हैं तो क्या तुम तुरंत उसको सॉल्व करने चले जाते हो? नहीं ना, तुम उसको पहले सोचते हो कि हम इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो ये एक जो है प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोसेस है जहां जो है हम लोग कुछ आइडियाज को और सिंबल्स को जो है यूज करते हैं ओवर्ट एक्टिविटी में। ओवर्ट एक्टिविटी वैसी एक्टिविटी को कहा जाता है जो इजिली सीन हो, ठीक है, इजिली सीन एक्टिविटी को ओवर्ट एक्टिविटी कहा जाता है। तो फर्स्ट डेफिनेशन जो है वो दिया गया था गैरेट के द्वारा 1968 में, और सेकेंड डेफिनेशन को जो है गिलमर के द्वारा दिया गया था 1970 में। ओके, तो ये था डेफिनेशन वाला पार्ट। हम लोग नेक्स्ट पार्ट में चलते हैं, नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और देखते हैं Types of thinking. तो यहाँ पर different different type of thinking को देखेंगे कि कितने तरह के थिंकिंग्स होते हैं और किस किस तरीके से इसको क्लासीफाई किया गया है, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एक एक करके अच्छा से इसको समझना है। ओके, तो यहां जो सबसे पहला टाइप आता है Thinking का वो होता है परसेप्चुअल और कंक्रीट Thinking, ठीक है। परसेप्चुअल और कंक्रीट Thinking, कंक्रीट का मतलब ही होता है किसी फिजिकल ऑब्जेक्ट का होना, ठीक है। तो इसको इस तरीके से डिफाइन किया गया है कि simplest form based on perception and experience. ये जो Thinking होता है ये सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म है Thinking का। और यहां पे क्या होता है, ये परसेप्शन पे बेस्ड होता है और एक्सपीरियंस पे बेस्ड होता है। अब परसेप्शन क्या होता है ये तुमको पहले बता चुके हैं, तुमको जाना है और फिर से उस लेक्चर को देखना है अगर तुमको समझ में नहीं आया है तो।
ठीक है, फिर नेक्स्ट कह रहा है कि involve thinking about actual object and events. ये जो थिंकिंग्स होते हैं ये एक्चुअल ऑब्जेक्ट्स एंड इवेंट्स के बारे में होता है, मतलब जो चीजें जो है तुम्हारे सामने है, जो मौजूद है, उसी के बारे में सोचना या फिर कुछ इवेंट्स के बारे में सोचना जो रियलिटी में हो रहा है। Okay, common in animals and childrens. ये जो होते हैं Thinking, ये नॉर्मली जो है एनिमल्स में होते हैं या फिर चिल्ड्रेंस में होते हैं। यहाँ पे अगर हम लोग एक एग्जांपल से देखते हैं तो यहाँ पे एग्जांपल कुछ इस तरीके से आएगा कि एक बच्चा है जो अलग-अलग कलर को जो है पहचानना सीख रहा है। ठीक है, किस तरीके से पहचानना सीख रहा है कि जैसे लाल कलर है तो वो लाल ऑब्जेक्ट को लेगा और बोलेगा दिस इज रेड. अगर ग्रीन कलर का कोई ऑब्जेक्ट है, ग्रीन कलर को लेके बोलेगा दिस इज ग्रीन. ठीक है, तो इस तरीके से जो है उस फिजिकल ऑब्जेक्ट को जो है वो लेगा और उसके बाद उसके बारे में सोचेगा और परसेप्शन करेगा। ठीक है, तो ये जो था ये था परसेप्चुअल और कंक्रीट Thinking. यहां पर जो है चीजें मौजूद होती है और उसके बारे में सोचना होता है। ओके, सेकेंड टाइप का जो Thinking आता है वो है conceptual and abstract thinking. Conceptual and abstract thinking, ये जो होता है thinking does not require perceptions of actual object event. इस Thinking को करने के लिए तुम्हें किसी भी तरीके का एक्चुअल ऑब्जेक्ट्स और इवेंट्स का जरूरत नहीं होता है। ओके, फिर यहां पे कह रहा है कि uses concept, generalised ideas and language. इसमें जो है कॉन्सेप्ट यूज होते हैं, जनरलाइज्ड आइडियाज यूज होते हैं और लैंग्वेजेस यूज होते हैं। किसमें? कंसेप्चुअल और एब्स्ट्रैक्ट Thinking में। More efficient for understanding and problem solving. इसका यूज जो है बहुत ज्यादा तरीके से किसी चीज को समझने में और किसी प्रॉब्लम को सोल्व करने में यूज होता है। अब जैसे कि यहां पे आ जाता है मैथमेटिशियन। मैथमेटिशियन या फिर कोई मैथमेटिक्स सोल्व कर रहा है, तो अगर हम लोग मैथमेटिकल सोल्व कर रहे हैं तो वहां हम लोग कंसेप्चुअल Thinking कर रहे हैं, एब्स्ट्रैक्ट Thinking कर रहे हैं, वहां हमको किसी ऑब्जेक्ट का जरूरत नहीं है। हम लोग जो है वहां पे कैलकुलेशन कर रहे हैं तो हमको कोई रियल ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए कैलकुलेशन करने के लिए, हम लोग माइंड में कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसी को बोलते हैं कंसेप्चुअल और एब्स्ट्रैक्ट Thinking. नेक्स्ट जो हमारा Thinking आता है वो है रिफ्लेक्टिव और लॉजिकल Thinking. लॉजिकल Thinking का मतलब क्या होता है? हमें किसी चीज में लॉजिक लगाना। ठीक है, यहां पे कह रहा है कि सॉल्व कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम। ऐसे Thinking जो होते हैं वो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए होते हैं। ठीक है, involve reorganising experience and using logic. जो हमारा पहले का एक्सपीरियंस है उस सारे पास्ट एक्सपीरियंस को जो है रीऑर्गेनाइज करता है और उसमें से लॉजिक निकालता है कि हमने ऐसा किया था तो ऐसा किया था तो इस तरीके का रिजल्ट आए थे, मींस इसका लॉजिक ये है।
ठीक है, तो हम लोगों के जो है सारे एक्सपीरियंस से जो है लॉजिक निकालता है, उसके बाद जो उस लॉजिक के हिसाब से Thinking करता है। फिर यहाँ पे कह रहा है कि avoid trial and error, uses cognitive insightful approaches. यहाँ पे जो इस तरीके से नहीं है कि हम पहले इस चीज को सोचेंगे फिर करेंगे, फिर इस चीज को सोचेंगे फिर इस चीज को करेंगे, इस तरीके से नहीं है। वो अपने पूरे पास्ट एक्सपीरियंस से जो है वो चीजों को निकाल निकाल करके उसका लॉजिक निकालता है, फिर लॉजिक से जो है वो चीजों को करना शुरू करता है। ठीक है, इसलिए इसको बोलते हैं रिफ्लेक्टिव और लॉजिकल Thinking, जिसको जो है एक मैच्योर माइंड कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट जो टाइप ऑफ Thinking हम लोग देखने वाले हैं वो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं, और उस Thinking का नाम है क्रिएटिव Thinking। क्रिएटिव Thinking का मतलब होता है किसी न्यू चीज को क्रिएट करना। जहां हम लोग किसी चीज को क्रिएट करने के लिए सोचेंगे वहां हम लोग क्रिएटिव Thinking का यूज करेंगे। अब जैसे कि जो यहाँ पे पहला लाइन दिया हुआ है, aims at creating new ideas, relationships and association. हमें जो है अगर किसी न्यू आइडियाज को क्रिएट करना है, किसी रिलेशनशिप को बनाना है, या फिर किसी चीज के बीच में एसोसिएशन उत्पन्न करना है, ठीक है, इन सारे चीज में जो है हमें क्रिएटिव Thinking का यूज होता है। ओके, फिर यहाँ पे कह रहा है कि not bound by rules, formulates problem and find solution independently. यहां पे जो है कोई भी तरह का रूल्स जो है फॉलो नहीं किया जाता है और ना ही हम किसी तरीके का प्रॉब्लम जो है क्रिएट करेंगे, और प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे तो खुद से प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे और खुद से जो है उस प्रॉब्लम को सोल्व भी करेंगे। ठीक है, इस Thinking में जो है कोई रूल्स और रेगुलेशन नहीं होता है, हम खुद प्रॉब्लम को क्रिएट करेंगे और हम खुद प्रॉब्लम को सोल्व भी करेंगे, है ना। नेक्स्ट कह रहा है कि example include thinking by scientist and inventors. ये सारे Thinking किसके पास होते हैं? साइंटिस्ट के पास होते हैं, इन्वेंटर के पास होते हैं, जो कुछ डिस्कवरीज करते हैं, इन्वेंशंस करते हैं। वो क्या करते हैं? वो जाकर के एक्सपेरिमेंट करते हैं, चीजों को गलत होते देखते हैं, फिर उससे कुछ सीखते हैं, फिर चीजों को सही करते हैं। तो ये सारे Thinking जो होते हैं क्रिएटिव Thinking में आते हैं। ओके, नेक्स्ट जो हमारा Thinking होता है वो है क्रिटिकल Thinking। क्रिटिकल Thinking क्या होता है? Involve interpretation, analysis and evaluation. Interpretation का मतलब क्या होता है? किसी चीज को व्याख्या करना, एक्सप्लेन करना। एनालिसिस का मतलब क्या होता है? किसी चीज को गौर से देखना, ऑब्जर्व करना और एनालिसिस करना। और इवेल्युएशन का मतलब क्या होता है? हमें उसको जज करना, हमें उसको नंबर्स देना। ठीक है, तो इस क्रिटिकल Thinking में जो है तीन तरीके के चीज आते हैं, interpretation, analysis and evaluations. Okay, second line जो यहाँ पे आ रहा है वो कह रहा है कि uses cognitive skill to reach unbiased, valid और रिलायबल जजमेंट। हम लोग जो है इस Thinking में अपना पूरा कॉग्निटिव स्किल का इस्तेमाल करते हैं। जितने भी तरह के कॉग्निटिव स्किल्स होते हैं, चाहे वो अटेंशन हो, Thinking हो, मेमोरी हो, ठीक है, ये सारे चीज का इस्तेमाल करते हैं ताकि जो है हम किसी भी तरीके का अनबाइस्ड, वैलिड और रिलायबल जजमेंट ना कर सकें, ठीक है, जो रियल है हम लोग उसी को देख सकें। फिर यहाँ पे कह रहा है कि गाइड्स बिलीफ्स एंड एक्शन, ये जो होते हैं, ये जो थिंकिंग्स होते हैं वो हमारे बिलीफ्स को, हमारे एक्शंस को क्या करते हैं, गाइड करते हैं, मार्गदर्शन करते हैं। ओके, ये था क्रिटिकल थिंकिंग्स। तो यहां तक जो है हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट में जो है सारे Types of thinking को जो है पढ़ा। ओके, अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और कुछ two main types of thinking को देखते हैं। दो और भी अलग टाइप्स के थिंकिंग हैं और इसके बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे क्योंकि ये भी जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जो इसको दो क्लास में डिवाइड किया गया है, पहला है कंट्रोल थिंकिंग और दूसरा है Free Thinking. कंट्रोल थिंकिंग में आता है reasoning, problem solving, creative thinking, और सेकेंड जो Free Thinking है इसमें आता है imagination, day dreaming and dreaming. इन सभी को जो है हमको थोड़ा एक्सप्लेन करके पढ़ना होगा ताकि इसको हम लोग समझ सकें, बहुतों को समझ में नहीं आता है। ओके, तो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और सबसे पहले देखते हैं कंट्रोल थिंकिंग को कि कंट्रोल थिंकिंग क्या होता है। तो यहां पे दिया गया है कि regulated and directed through processes toward achieving a specific goal. Means control thinking का मतलब क्या है, हम उस थिंकिंग को कंट्रोल करेंगे अपने से, है ना। तो ये जो थिंकिंग होता है वो रेगुलेटेड होता है और डायरेक्टेड होता है थ्रू प्रोसेस, किसी प्रोसेस के और toward achieving a specific goal. हमें जो है जो स्पेसिफिक गोल पाना है उसी हिसाब से हम जिस थिंकिंग को करेंगे उसको बोलते हैं हम लोग कंट्रोल थिंकिंग, है ना। मेरा क्या एम है, मेरा क्या गोल है, हम लोग उसी तरीके से थिंकिंग करेंगे, है ना। यहां पे तीन तरह के थिंकिंग्स आते हैं, जैसे पहला होता है रीजनिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग और क्रिएटिव थिंकिंग्स, ठीक है। तीनों को जो है डिटेल से पढ़ना है। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं रीजनिंग। रीजनिंग का मतलब क्या होता है, तो रीजनिंग का मतलब होता है तर्क करना, ठीक है, तर्क करना। हम्म? तो रीजनिंग का यहां पे कहा गया है कि systematic thinking to find solution, हमें अपना सॉल्यूशन पाने के लिए जो है सिस्टमेटिकली तरीके से जो है सोचना, इसको बोलते हैं रीजनिंग करना। तो इसके दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, पहला होता है इंडक्टिव रीजनिंग और सेकेंड होता है डिडक्टिव रीजनिंग। अब दोनों के बारे में जानते हैं। तो इंडक्टिव रीजनिंग कहता है कि induction is a way of providing a statements of generalising a rule और प्रिंसिपल। मींस क्या है इंडक्शन का मतलब, ये कह रहा है कि हमें जो है एक जनरलाइज रूल को जो है निकालते हैं जिसको हमको ऐसा लगता है कि ये रूल जो है सब में अप्लाई हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है कि that if a statement or a rule is true in one particular cases it will be true for cases that appear in the same or serial orders.
ठीक है, इंसान को ऐसा लगता है कि अगर जो है वो रूल्स किसी एक पार्टिकुलर केस में अप्लाई हो रहा है तो वो रूल जो है सभी चीज में अप्लाई हो जाएंगे, ठीक है, सभी मेथड्स में अप्लाई हो जाएंगे। तो इसी को कहते हैं inductive reasoning, means generalising a rule और प्रिंसिपल। एक रूल को और एक प्रिंसिपल को जो है जनरलाइज करता है, ठीक है, वो निकालता है। अब जैसे कि क्या है, अब एक इंसान है, उसको लगता है कि लोहा को गर्म करने से लोहा फैलता है, ठीक है, लोहा को गर्म करने से लोहा फैलता है, तो एक रूल बना लिया कि हाँ लोहा को गर्म करेंगे तो लोहा फैलेगा, तो अब वो रूल जो सब पे अप्लाई करेगा, हाँ पानी को भी गर्म करेंगे तो पानी भी फैलेगा, है ना, अगर जो है हम हवा को गर्म करेंगे तो हवा भी फैलेगा। तो ये एक रूल बना लिया, एक जनरलाइज्ड रूल बना लिया कि ऐसा रूल जो है सब में फिट कर जाएगा। इसको कहते हैं हम लोग इंडक्टिव रीजनिंग। रीजनिंग का मतलब क्या होता है? तर्क करना। ये अपना तर्क देगा कि हाँ अगर लोहा फैल सकता है तो पानी भी फैल सकता है। फिर नेक्स्ट आता है डिडक्टिव रीजनिंग। डिडक्टिव रीजनिंग क्या होता है? Just opposite of inductive reasoning. Inductive reasoning का जस्ट अपोजिट होता है। इसमें क्या होता है कि applying general principle to a specific situations. हम लोग जो है जनरल प्रिंसिपल नहीं लगा करके जो है स्पेसिफिक प्रिंसिपल्स को लगाते हैं ऐसे तर्क में, जैसे कि जो है मेटल्स को गर्म करने पे जो है मेटल्स फैलता है, इसलिए जो है लोहा फैलता है, आयरन फैलता है, स्प्रेड करता है, ठीक से। तो पहला इंडक्टिव रीजनिंग था जहां पर जो है हम लोग किसी एक रूल्स को निकालेंगे और हम लोग इस तरीके से तर्क लगाएंगे कि अगर ये हो सकता है तो ये भी होगा। लेकिन जो डिडक्टिव रीजनिंग है वहां पे हम लोग इस तरीके से नहीं करते हैं, वहां हम लोग स्पेसिफिक सिचुएशन पे जो है स्पेसिफिक तरीके से जो रूल को अप्लाई करते हैं। ओके, तो ये था पहला रीजनिंग। तो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और नेक्स्ट Thinking को देखते हैं, जिस Thinking का नाम है प्रॉब्लम सॉल्विंग, है ना। प्रॉब्लम सॉल्विंग में क्या होता है? Overcoming difficulties to reach a goal. एक गोल को प्राप्त करने के लिए जो है हम लोग किस तरीके से अलग-अलग डिफिकल्टीज को जो है पार करते हैं। तो यहां पर जो कुछ स्टेप्स दिए हुए हैं उन सारे स्टेप्स को पहले समझते हैं। किसी भी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए इस छह तरह के स्टेप से गुजरना होता है। ओके, पहला होता है प्रॉब्लम अवेयरनेस, सेकेंड होता है प्रॉब्लम अंडरस्टैंडिंग, थर्ड होता है collection of relevant information, fourth होता है फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस, फिफ्थ होता है सॉल्यूशन सिलेक्शन और सिक्स्थ होता है वेरिफिकेशन ऑफ कंक्लूडेड सॉल्यूशन। अब इसको किस तरीके से समझेंगे? पहला होता है प्रॉब्लम अवेयरनेस। हम लोगों को प्रॉब्लम के बारे में जानना है कि आखिर प्रॉब्लम है क्या, कितना डिफिकल्टीज है उस प्रॉब्लम में, किस तरीके से हम उसको सोल्व करेंगे।
है ना। वो प्रॉब्लम है क्या? सबसे पहले जो है अगर हम किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालेंगे तो सबसे पहले हम प्रॉब्लम के बारे में जान तो लें। तो प्रॉब्लम के बारे में अवेयर होना ये फर्स्ट स्टेप होता है प्रॉब्लम अवेयरनेस का, है ना। सेकेंड स्टेप होता है प्रॉब्लम अंडरस्टैंडिंग। अब हम प्रॉब्लम को समझेंगे, ठीक है, जो भी प्रॉब्लम मेरे सामने आया है उसको समझने का प्रयास करेंगे, हाँ इस प्रॉब्लम में क्या हुआ है, किस तरीके का प्रॉब्लम आ रहा है और हमारा गोल क्या है, है ना, मेरा गोल क्या है जिससे जो है हम इस प्रॉब्लम से छुटकारा पा लेंगे। इस चीज को हम लोग यहाँ पे समझते हैं। थर्ड में आता है कलेक्शन ऑफ रिलेवेंट इंफॉर्मेशन। हम लोग जो है उस प्रॉब्लम के बारे में जितने भी इंफॉर्मेशन हैं उस सारे इंफॉर्मेशन को कलेक्ट करेंगे, है ना। उस प्रॉब्लम्स को देख के कलेक्ट करेंगे या फिर कोई एक्सपीरियंस आदमी है उससे जाके बात करेंगे, उसके पास्ट एक्सपीरियंस के बारे में बात करेंगे, उससे जो है प्रॉब्लम को सोल्व करने का कोशिश करेंगे, क्योंकि जो है हमको यहाँ पे इंफॉर्मेशन को गेदर करना है, है ना। सारे इंफॉर्मेशन को पहले हम गेदर करेंगे उस प्रॉब्लम के बारे में। फिर नेक्स्ट आता है फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस। हम लोग जो है अपना हाइपोथेसिस बनाएंगे, है ना, कि हाँ इसको अगर हम लोग इस तरीके से अप्लाई करेंगे तो शायद जो है ये ठीक हो सकता है। तो अलग-अलग हाइपोथेसिस जो अपने माइंड में बनाना शुरू करेंगे कि ये भी करके देख सकते हैं या फिर इसको इस तरीके से भी करके देख सकते हैं। तो अलग-अलग हाइपोथेसिस बनाएंगे कि हाँ इस तरीके से करेंगे तो ये शायद ठीक हो सकता है। फिर क्या करेंगे, ये तो फोर्थ, फिफ्थ में आएगा सॉल्यूशन सिलेक्शन। अब इतने सारे हाइपोथेसिस बना लिए हैं कि इस तरीके से करेंगे ठीक हो जाएगा, तो यहां पर जो किसी एक सॉल्यूशन को सिलेक्ट करना है कि हाँ हमको एक पार्टिकुलर सॉल्यूशन को सिलेक्ट करना है और इसी से जो है हमको अप्लाई करना है, है ना। तो उस सॉल्यूशन को सिलेक्ट करने से पहले हम लोग उसके इफेक्ट्स और साइड इफेक्ट्स दोनों को जान लेंगे कि अगर हम लोग इसको अप्लाई करते हैं तो क्या ये सही होगा या सही करने के चक्कर में जो है हम चीजों को गलत भी कर सकते हैं, है ना। फिर फिफ्थ सिक्स्थ में आता है वेरिफिकेशन ऑफ कंक्लूडेड सॉल्यूशन। उसके बाद क्या है, हम लोग उस सॉल्यूशन को जो फिर से वेरीफाई करेंगे। हो सकता है कि हम उस सॉल्यूशन को किसी दूसरे प्रॉब्लम में जो है अप्लाई करके देखेंगे कि हाँ ये ठीक हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है। अगर वो वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो जाता है तो फिर हम लोग अपने प्रॉब्लम में अप्लाई करते हैं, है ना। तो ये सिक्स प्रोसेस होते हैं, सिक्स स्टेप होते हैं जिसके माध्यम से जो है हम लोग किसी एक गोल को पा सकते हैं। अब जैसे हम एक एग्जांपल लेते हैं कि एक लड़का है, उसका मोबाइल का स्पीकर खराब हो गया है। बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, वो सब तुम लोग रिलेट कर पाओगे। एक लड़का है जिसका स्पीकर खराब हो गया फोन का, तो वो क्या करेगा, सबसे पहले मोबाइल को चेक करेगा, प्रॉब्लम अवेयरनेस करेगा, क्या हुआ है, जो है स्पीकर खराब हो गया है, स्पीकर से आवाज नहीं आ रहा है, ऐसा ऐसा चीज है, वो सारा चेक करेगा। सेकेंड होगा प्रॉब्लम अंडरस्टैंडिंग करेगा, हाँ लगता है स्पीकर जो है ये खराब हो चुका है, स्पीकर को बदलना पड़ेगा, डस्ट जम गया है, क्या है, क्या करने से वो सही होगा, इसको सही तरीके से अंडरस्टैंड करेगा। फिर कलेक्शन ऑफ रिलेवेंट इंफॉर्मेशन में क्या करेगा, वो जाके यूट्यूब देखेगा कि मेरा जो स्पीकर खराब हो गया है, हम लोग इसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, अपना दोस्त से बात करेगा, फैमिली से बात करेगा कि ऐसा ऐसा प्रॉब्लम्स है, हम इसको किस तरीके से ठीक कर सकते हैं, वो सारे इंफॉर्मेशन को गैदर करेगा, है ना। फोर्थ में क्या है, फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस। फिर अपने दिमाग में बनाएगा कि हाँ इस तरीके से ठीक हो सकता है क्या, हम लोग अगर ब्रश से साफ कर देंगे तो ठीक हो सकता है क्या, तो अलग अलग तरीके के हाइपोथेसिस को वो क्रिएट करेगा। फिर नेक्स्ट आएगा सॉल्यूशन सिलेक्शन। फिर एक सॉल्यूशन निकालेगा कि हाँ हम इस तरीके से इसको ठीक करते हैं, चलो, है ना। फिर वेरिफिकेशन ऑफ कैलकुलेटेड सॉल्यूशन में क्या करेगा कि हो सकता है कि कोई और मोबाइल हो या फिर किसी अलग तरीके का जो है कोई चीज हो, उसमें अप्लाई करके देखेगा क्या इस तरीके से ये वर्क करता है क्या, या फिर कहीं जाके चेक करेगा कि इस तरीके से चीज जो है वहां अप्लाई किया गया था वहां पर ठीक हुआ था क्या। ये सारे को वेरीफाई करने के बाद जो है वो उसको अप्लाई करेगा और वो उस सॉल्यूशन को जो है अप्लाई करके प्रॉब्लम से निकलना चाहेगा। इसी को बोलते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग, है ना। समझ में आया ना। फिर नेक्स्ट हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड में और थर्ड को देखते हैं, इसको बोलते हैं क्रिएटिव थिंकिंग्स। क्रिएटिव थिंकिंग्स का मतलब क्या होता है, किसी भी चीज को क्रिएट करने के लिए जो है जो थिंकिंग्स हमारे दिमाग में आते हैं उसके क्या-क्या प्रोसेस होते हैं उसको हम लोग देखने का प्रयास करेंगे, है ना। तो यहाँ पे जो डिफाइंड किया गया है कि it is defined as personal imaginative thinkings which produce a new novel and useful solution. ये जो है एक पर्सनल इमेजिनेटिव थिंकिंग्स है। हम लोग इमेजिन कर सकते हैं किसी न्यू चीज को बनाने के लिए, किसी नया चीज को उत्पन्न करने के लिए और नया सॉल्यूशन को बनाने के लिए, है ना। इसी को बोलते हैं हम लोग क्रिएटिव थिंकिंग्स। तो इसके कुछ स्टेजेस हैं, उस स्टेजेस को जो है हम लोग को समझना होगा अच्छे तरीके से। तो यहां जो फर्स्ट स्टेज आता है किसी भी प्रॉब्लम्स को या फिर किसी चीज को बनाने के लिए, वो आता है पहला प्रिपरेशन, है ना। प्रिपरेशन, प्रिपरेशन क्या होगा, the thinkers define the problem and gather information. अगर हमको किसी चीज को बनाना है तो हम लोग किसी चीज को पहले क्यों बनाएंगे, क्योंकि हमारे पास कोई प्रॉब्लम्स है, उस प्रॉब्लम्स को हम कैसे सोल्व करेंगे उसके लिए जो है हम किसी चीज का निर्माण कर रहे हैं। तो सबसे पहले प्रिपरेशन करना होता है कि thinkers define the problems and gather information. हम लोग जो है सबसे पहले प्रॉब्लम को डिफाइन करेंगे कि ये प्रॉब्लम है और उसको किस तरीके से जो है हमको इंफॉर्मेशन गैदर करना है और इस प्रॉब्लम को सोल्व करना है, है ना। इसी तरीके से यहाँ पे चार्ट दिया हुआ है, जो पहला प्रोसेस है वो है प्रिपरेशन प्रोसेस। नेक्स्ट जो स्टेप आता है वो होता है इंक्यूबेशन पीरियड। इंक्यूबेशन पीरियड में क्या होता है, the problem is temporarily set aside allowing interfering ideas to fade and unconscious thoughts process to work. यहां पे क्या होगा, जो प्रॉब्लम है वो तो है ही, उसको साइड में रखते हैं और जो भी तुम्हारे दिमाग में जो है जितने भी अलग-अलग आइडियाज आ रहे हैं, फालतू के जो खिचड़ी बन रहा है उस सबको हटाना है और क्या करना है, प्रॉब्लम्स पे कंसंट्रेट करके नहीं, उसके सोल्विंग प्रोसेस पे कंसंट्रेट करना है, है ना। अब अपने दिमाग में जो है तुम सोच रहे हो कि इसको किस तरीके से जो है हम सोल्व कर सकते हैं, उसको सोल्व करने के तरीके को ढूंढ रहे हो अपने अनकॉन्शियस माइंड में, अपने कॉन्शियस माइंड में, है ना। इसको बोलते हैं इंक्यूबेशन। तो इंक्यूबेशन यहां पे जो आता है वो होता है सेकेंड में, है ना। फिर थर्ड में आता है इनसाइट। अब इतना सारा दिमाग तुमने लगाया और दिमाग में लगाते लगाते जो अचानक से तुम्हारे दिमाग में आइडिया आया, wow this is the solution, है ना। तो यहां पे एक सडन सॉल्यूशन आता है, अंडरस्टैंडिंग इमर्जेस उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के तौर पे, ठीक है। फिर फोर्थ आता है वेरिफिकेशन। अब जैसे ही जो तुम्हारे सामने एक सॉल्यूशन आता है कि हम इस तरीके से इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं, तो क्या करोगे, द सॉल्यूशन इज टेस्टेड. तुम उस सॉल्यूशन को पहले टेस्ट करोगे, क्या ये सॉल्यूशन काम करेगा या फिर नहीं करेगा, इसको तुम लोग टेस्ट करोगे। तो यहां पे इफ अनसेटिस्फैक्टरी, अगर वो सॉल्यूशन काम नहीं करता है, द प्रोसेस स्टार्ट ओवर, फिर से जो है ये सारे प्रोसेस को तुम लोग स्टार्ट करोगे, फिर से सोचना शुरू करोगे, है ना। और अगर ये काम कर जाता है, ये सेटिस्फैक्टरी होता है, it proceed to the final stage. अगर ये काम कर जाता है तो तुम फाइनल स्टेज में पहुंच जाते हो, है ना, कि तुम जो है सॉल्यूशन किसी चीज को बनाने के लिए सोच लिया। अब यहां पे फिफ्थ आता है रिवीजन। रिवीजन में क्या होता है, द सॉल्यूशन इज रिफाइंड और modified as the thinker remain open to improvement. अब क्या करोगे, जो सॉल्यूशन तुमको मिला है उसको बार बार करोगे, करके देखोगे कि उसको किस तरीके से इंप्रूव किया जा सकता है, किस तरीके से उसको और मॉडिफाइड किया जा सकता है, और ऐसा करने के बाद जो है तुम उस चीज में जो है इंप्रूवमेंट ला पाओगे, है ना। तो किसी भी चीज को क्रिएट करने के लिए जो है ये पांच तरह के प्रोसेस होते हैं, पांच तरह के स्टेप्स होते हैं। पहला प्रिपरेशन, सेकंड इंक्यूबेशन, थर्ड होता है इनसाइट, जहां पे तुरंत तुमको जो है अचानक से मिल जाता है, और फोर्थ होता है वेरिफिकेशन, और फिफ्थ होता है रिवीजन। इसीलिए कहा जाता है कि जब भी तुमको सॉल्यूशन ढूंढना हो, शांत बैठो, अपने सारे चीज को हटाओ और सोचना शुरू करो। जब प्रॉब्लम आए तो प्रॉब्लम के बारे में नहीं सोचना है, सॉल्यूशन के बारे में सोचना है। जब सॉल्यूशन के बारे में तुम सोचोगे तो इनसाइट तुरंत क्लिक होगा और तुम्हारे पास सॉल्यूशन आएगा। सोचो तो सही। तो हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं और नेक्स्ट पार्ट को देखते हैं, जो कि हमारा सेकेंड टाइप था, वो था Free Thinking. Free Thinking क्या होता है, इसका डेफिनेशन कुछ इस तरीके से दिया गया है कि thoughts have more freedom without strict adherence to reality और स्पेसिफिक गोल। Free Thinking, हम लोग कुछ भी Thinking कर सकते हैं, इसका कोई जो है स्ट्रिक्टनेस नहीं होगा। तुम ये Thinking नहीं कर सकते हो क्योंकि ये रियलिटी में नहीं आता है, तुम्हारा स्पेसिफिक गोल ये नहीं है, इसलिए तुम Thinking नहीं कर सकते हो। तो ऐसा Thinking जहां कोई रूल्स नहीं हो, तुम कुछ भी सोच सकते हो, वो सारे आते हैं Free Thinking में। जैसे एग्जांपल दिया हुआ है, इमेजिनेशन करना, डे ड्रीमिंग करना, ड्रीमिंग करना, ये सारे Free Thinking आते हैं। कुछ भी सोच रहे हैं, कुछ भी बना रहे हैं, है ना, कोई प्रॉब्लम का जरूरत नहीं है, हम लोग सिर्फ सोच रहे हैं।
तो यहाँ पे जो फर्स्ट आता है वो है इमेजिनेशन। इमेजिनेशन का मतलब क्या होता है? Creative mental image beyond reality. हम लोग अपने दिमाग में जो है तरह तरह के चीजें बना रहे हैं जो रियलिटी से उसका कोई वास्ता नहीं है, है ना। हम लोग जो है कुछ ऐसी चीजें बना रहे हैं जहां पे जो है पक्षी जो है वो चल रहा है, है ना। हम लोग जो है इंसान को उड़ा दिए, कुछ ऐसे लैंडस्केप बना दिए जहां पे जो है चॉकलेट का पहाड़ है, है ना। तो ऐसे ऐसे इमेजिनेशन किसके पास आते हैं? ये पोएट्स के पास आते हैं, स्टोरी राइटर के पास आते हैं। ये लोग इमेजिनेशन करते हैं और नए नए चीजों को बनाते हैं, है ना। तो इमेजिनेशन में कोई दायरा नहीं होता है, वो कुछ भी बना सकता है। नेक्स्ट आता है डे ड्रीमिंग। डे ड्रीमिंग क्या होता है? Ideal imagination often fulfilling unachievable desire. जो डे ड्रीमिंग होता है ये जो होता है एक आइडियल इमेजिनेशन होता है कि हाँ ऐसा हो सकता है। अब इसमें क्या होगा कि एक स्टूडेंट्स है वो अब डे ड्रीमिंग कर रहा है कि मेरे को अवार्ड मिल गया है और हम जो है पूरा कॉलेज में टॉप आ गए हैं, है ना, हम मैं प्रधानमंत्री बन गया हूं। तो ऐसे ऐसे इमेजिनेशन करेंगे जो अनएचिवेबल डिजायर्स तो हैं पर वो आइडियल इमेजिनेशन है, हाँ ऐसा हो सकता है, ऐसा नहीं है कि कुछ अलग ही बना दिया, अलग दुनिया बना दी, ऐसा नहीं है। वो अलग दुनिया वाला चीज जो है वो इमेजिनेशन में होता है, जो मार्वल्स वाला आयरन मैन, सुपरमैन, हल्क, ये सारे इमेजिनेशन हैं। डे ड्रीमिंग में जो है ऐसे इमेजिनेशन होते हैं जो रियल लाइफ में होते हैं। फिर नेक्स्ट होता है ड्रीमिंग। ड्रीमिंग क्या होता है? Mental activity during lighter sleep not bound by reality. ऐसे मेंटल एक्टिविटी जो हमारे सोने के बाद जो है एक्टिव होते हैं। अब जो है हम लोग सपना देख रहे हैं, ठीक है, सोने के बाद जो है तरह तरह के सपना देख रहे हैं कि हम आकाश में उड़ रहे हैं, आकाश में उड़ते उड़ते जो है हम चारों तरफ जो है लड़कियों को देख रहे हैं कि किस तरीके से लड़कियां जो चल रही है, सुंदर सुंदर लड़कियां देख रहे हैं। तो ये सारे जो होते हैं ये सपने होते हैं। तो सपने को हम लोग बोलते हैं ड्रीमिंग, जिसका जो है रियलिटी से जो है कोई भी वास्ता नहीं होता है, है ना। तो यहां पर जो है हम लोगों ने सही तरीके से पूरे तरीके से जो है वो थिंकिंग्स को देखा और थिंकिंग्स के टाइप्स को देखा। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में आएंगे, नेक्स्ट लेक्चर में आएंगे, वहां हम लोग Thinking के सेकेंड लेक्चर में जाएंगे और वहां पे कुछ अलग-अलग चीजों को देखेंगे। तब तक जो है तुमको ये कितना समझ में आया, क्या समझ में आया और क्या नहीं समझ में आया, तुमको कमेंट करना है, कैसा लगा, लाइक करो वीडियो को, शेयर करो अपने फ्रेंड्स को जिसको समझ में नहीं आता है, और सब्सक्राइब करो चैनल को। Okay, thank you.